हेलो नमस्कार, मेरा नाम है अविनाश और आप सभी का हमारे चैनल पे दोस्तों स्वागत है। Haris Rauf यार कमाल का गेंदबाज है। कुछ लोग ये बोल रहे थे कि भैया की शादी हो गई है इसलिए पेस घट गया है इनका। कुछ लोगों का यह कहना था क्योंकि कुछ मैचों में Haris Rauf नहीं चले थे, उनकी पिटाई हुई थी तो मजाक उड़ाने लगे लोग, बोलने लगे कि शादी हुई है, कमजोर हो गया, ब्ला ब्ला, बहुत सारी बातें उनके बारे में कही गई। अब बताओ सालों कि Haris Rauf ने इतनी अच्छी गेंदबाजी की है, अब बताओ पिछले मैच में चार विकेट लिया, इस मैच में चार विकेट लिया और Haris Rauf ने ये जो चार विकेट हासिल की है, इतना शानदार प्रदर्शन किया, आपको पता है उन्होंने क्रेडिट किसको दिया? क्रेडिट दिया है बाबर आजम को। उन्होंने बताया कि बीते दो सालों में, तीन सालों में जिस तरीके से मुझे बाबर आजम, कप्तान बाबर आजम ने मुझे बैक किया है वो काबिल तारीफ है। अगर वो मुझे हौसला नहीं देते, हिम्मत नहीं देते तो मैं इतना अच्छा गेंदबाज नहीं बन पाता, इतनी अच्छी गेंदबाजी मैं नहीं कर पाता। ये Haris Rauf का बयान है। इससे साफ तौर पे जाहिर होता है कि बाबर आजम यंग खिलाड़ियों को, नए खिलाड़ियों को काफी ज्यादा बैक करते हैं, क्योंकि उनको भी पता है कि एक दिन वो भी जब नए नए टीम में आए थे तो उन्हें भी सपोर्ट की जरूरत थी, जो उन्हें सपोर्ट मिला और परफॉर्म किया। तो बाबर आजम ये काम करने में जरा सा भी पीछे नहीं हटते हैं। दो मैचेस अभी तक हुए हैं और दोनों मैच में Haris Rauf ने चार विकेट हासिल किया। आज सत्ताईस रन देकर चार विकेट लिए, पिछले मैच में सत्रह रन देकर चार विकेट हासिल किए। और क्या ही गेंदबाजी हुई है, मतलब कि आप मतलब क्या ही जितनी तारीफ की जाए Haris Rauf की कम है। और वैसे मैं आपको बता दूं कि मुझे तो ऐसा लगता है कि न्यूजीलैंड वाले ना Haris Rauf से बहुत ज़्यादा डरते हैं, बहुत ज़्यादा इनकी फटती है, इसी वजह से जो है Haris Rauf इतना ज़्यादा दबदबा बना के रखा हुआ है। वैसे पाकिस्तान के ऐसे सिर्फ दूसरे गेंदबाज Haris Rauf बने हैं जिन्होंने back to back T twenty I मुकाबले में फोर विकेट हॉल लेने का काम किया। इससे पहले उमर गुल ने यह काम किया हुआ था, जो इस समय शायद बॉलिंग कोच भी है, है ना। आ, मैच के बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं। मैच में ये हुआ कि आज बाबर आजम ने शतक लगाया, एक सौ एक रन की पारी खेली, आ, रिजवान ने भी पचासा लगाया, नीचे इफ्तिखार चाचू ने भी धो डाला, मतलब कुछ एक सौ तिरानवे चौरानवे रन बने थे और अड़तीस रन से जो है मुकाबला जीत लिया है। आ, किसने? तो पाकिस्तान ने। पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज है, दो लगातार जीत के साथ अब पाकिस्तान की टीम सीरीज कब्जा करने के लिए उतरने वाली है। प्लेयर ऑफ the match का अवार्ड मिला किसको? बाबर आजम को। धन्यवाद।